जैन साथियों, आपका अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। अध्यापक साथियों, आज हम CM Rise डिजिटल शिक्षक प्रशिक्षण अंतर्गत प्रभावी शिक्षण प्रक्रिया का कोर्स टू अर्थात कक्षा में बच्चों की सक्रियता की अंतिम प्रश्नोत्तरी को हल करेंगे और जानेंगे कि इस अंतिम प्रश्नोत्तरी अर्थात आकलन प्रश्नोत्तरी में कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए हैं और उनके सही उत्तर क्या हैं। अध्यापक साथियों, आकलन प्रश्नोत्तरी को हल करने से पहले आप दीक्षा पर जाकर इस कोर्स को ठीक से पूरा कर लें। यह कोर्स आपको शिक्षण प्रक्रिया में अर्थात अध्ययन अध्यापन प्रक्रिया में बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा। आगे बढ़ने से पहले निवेदन है, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल Joyful Study को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल Joyful Study को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाले प्रशिक्षण की प्रश्नोत्तरी आपको समय से प्राप्त हो सके। तो आइए साथी देखते हैं इस कोर्स की आकलन प्रश्नोत्तरी और उसके उत्तर। अध्यापक साथियों, प्रश्नोत्तरी का पहला प्रश्न है, कक्षा में विद्यार्थियों की सक्रियता आवश्यक है क्योंकि कक्षा में विद्यार्थियों की सक्रियता आवश्यक है क्योंकि सबसे उचित विकल्प चुनें। पहला ऑप्शन है, इससे विद्यार्थी कक्षा में खुश रहते हैं। दूसरा ऑप्शन है, कक्षा में विद्यार्थियों की भागीदारी बनी रहती है। तीसरा ऑप्शन है, वे परीक्षा में अधिक नंबर ला पाते हैं। और चौथा ऑप्शन है, इससे उनकी सीख सुनिश्चित होती है। अध्यापक साथ इसका सही उत्तर है ऑप्शन चौथा, इससे उनकी सीख सुनिश्चित होती है। अगला प्रश्न है, शोएब सर कक्षा में लगातार कोल्ड कॉलिंग का उपयोग करते हैं, लेकिन जो विद्यार्थी किसी प्रश्न का उत्तर नहीं दे पाते हैं उन विद्यार्थियों की कक्षा में सक्रियता और भागीदारी चुनौतीपूर्ण पाते हैं। आप शोएब सर को निम्न में से कौन सा सुझाव देंगे? पहला ऑप्शन है, विद्यार्थियों को कोशिश करने और भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करें। दूसरा ऑप्शन है, विद्यार्थियों को सही उत्तर बोर्ड पर लिखने को कहें। तीसरा ऑप्शन है, जिस विद्यार्थी को उत्तर नहीं आता उसे छोड़कर दूसरे विद्यार्थी से प्रश्न पूछें। चौथा ऑप्शन है, विद्यार्थी को उत्तर तक पहुंचने के लिए संकेत या एक सहायक प्रश्न प्रदान करें। अध्यापक साथ इसका सही उत्तर है ऑप्शन चौथा, विद्यार्थी को उत्तर तक पहुंचने के लिए संकेत या एक सहायक प्रश्न प्रदान करें।
अगला प्रश्न है, थिंक पेयर शेयर के दौरान शिक्षक को निम्न में से क्या करना आवश्यक है? थिंक पेयर शेयर के दौरान शिक्षक को निम्न में से क्या करना आवश्यक है? पहला ऑप्शन है तकनीकी के उपयोग के दौरान आसान प्रश्न पूछना। दूसरा ऑप्शन है विद्यार्थियों की जोड़ी उनके दोस्तों के साथ बनाना। तीसरा ऑप्शन है थिंक पेयर शेयर के दौरान घूमते हुए जोड़ियों की चर्चा सुनना। चौथा ऑप्शन है थिंक पेयर शेयर के दौरान जो विद्यार्थी चर्चा नहीं कर रहे हैं उनके नाम नोट करना। अध्यापक साथी, इसका सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा, थिंक पेयर शेयर के दौरान घूमते हुए विद्यार्थियों की जोड़ियों से चर्चा करना। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन होके एक रोचक शुरुआत तकनीकी के प्राथमिक उद्देश्यों में से एक नहीं है? ऑप्शन पहला है विद्यार्थियों को विषय वस्तु सीखने के लिए प्रेरित करना। ऑप्शन दूसरा है पाठ के प्रति बच्चों की जिज्ञासा जागृत करना। ऑप्शन तीसरा है विद्यार्थियों के पूर्व ज्ञान का उपयोग करना। ऑप्शन चौथा है विद्यार्थियों की समझ के स्तर का आकलन करना। अध्यापक साथियों, इसका सही उत्तर है ऑप्शन चौथा, विद्यार्थियों की समझ के स्तर का आकलन करना। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सर्कुलेट या कक्षा में भ्रमण के हेतु तैयारी का एक घटक है? निम्न में से कौन सा कथन सर्कुलेट या कक्षा में भ्रमण हेतु तैयारी का एक घटक है? पहला ऑप्शन है आसानी से कक्षा में भ्रमण कर पाने के लिए मार्ग में से बाधाओं को हटाना। दूसरा ऑप्शन है विद्यार्थियों को उनके सीखने के स्तर के अनुसार बैठाना। तीसरा ऑप्शन है विद्यार्थियों से पूछे जाने वाले प्रश्न तैयार रखना। चौथा ऑप्शन है भ्रमण के दौरान इस्तेमाल किए जाने वाले टीएलएम की तैयारी करना। अध्यापक साथी, इसका सही उत्तर है ऑप्शन पहला, आसानी से कक्षा में भ्रमण कर पाने के लिए मार्ग में से बाधाओं को हटाना। अगला प्रश्न है, अपने विज्ञान की पाठ की शुरुआत में मुकेश सर ने हुक के रूप में पाँच मिनट के एक रुचकर खेल को का उपयोग करने की योजना बनाई, लेकिन तीस मिनट के पाठ में उनकी अपेक्षा से ज़्यादा यह खेल पंद्रह मिनट तक चला। निम्न में से सबसे उचित बदलाव चुने जो मुकेश सर अगली बार अपने पाठ में कर सकते हैं।
पहला ऑप्शन है पाठ में खेल के बजाय वीडियो या किसी अन्य गतिविधि का उपयोग करें। दूसरा ऑप्शन है समय का बंधन न रखते हुए विद्यार्थियों को अच्छे से खेलने दें ताकि वे ऊर्जावान रहें। तीसरा ऑप्शन है खेल की अवधि को पाँच मिनट से कम रखें। चौथा ऑप्शन है चाहे खेल का नतीजा ना निकले लेकिन पाँच मिनट बाद खेल को समाप्त कर दें। अध्यापक साथ इसका सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा, खेल की अवधि को पाँच मिनट से कम रखें। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विकल्प विद्यार्थियों के संज्ञानात्मक रूप से पाठ में सक्रिय होने का उदाहरण नहीं है? निम्न में से कौन सा विकल्प विद्यार्थियों के संज्ञानात्मक रूप से पाठ में सक्रिय होने का उदाहरण नहीं है? पहला ऑप्शन है शिक्षक के साथ साथ या शिक्षक के बाद उनके वाक्यों को दोहराना। दूसरा ऑप्शन है शिक्षक के निर्देश ध्यान से सुनकर पाठ्यपुस्तक में दी पहेली को सुलझाना। तीसरा ऑप्शन है अपने विद्यार्थियों के साथ शिक्षक द्वारा पूछे गए प्रश्न का उत्तर खोजना। चौथा ऑप्शन है शिक्षक द्वारा पाठ के दौरान साझा की गई वीडियो को शांति से देखते हुए अपने विचारों को पुस्तक में नोट करना। साथ इसका सही उत्तर है ऑप्शन पहला, शिक्षक के साथ साथ या शिक्षक के बाद उनके वाक्यों को दोहराना। अगला प्रश्न है, आपके अनुसार कक्षा कक्ष में शिक्षक को खड़े होने के लिए निम्न में से कौन सा स्थान चुनना चाहिए? पहला ऑप्शन है कक्षा में सबसे पीछे खड़े होना चाहिए, जिससे पाठ के दौरान सभी विद्यार्थियों को देखा जा सके। दूसरा ऑप्शन है पूरी कक्षा में घूमते रहना चाहिए, जिससे सभी विद्यार्थियों को आवश्यकता अनुसार सहायता प्रदान की जा सके। तीसरा ऑप्शन है बोर्ड के पास खड़े होना चाहिए, जिससे विद्यार्थी आपको देख सकें। चौथा ऑप्शन है एक कोने में खड़े होना चाहिए, जिससे विद्यार्थी टीएलएम और बोर्ड को देख सकें। अध्यापक साथ इसका सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा, पूरी कक्षा में घूमते रहना चाहिए, जिससे सभी विद्यार्थियों को आवश्यकता अनुसार सहायता प्रदान की जा सके। अगला प्रश्न है, साक्षी मैडम के विद्यार्थी या तो कक्षा में बिल्कुल भाग नहीं लेते हैं या केवल कुछ ही विद्यार्थी भाग लेते हैं। उन्हें अपनी कक्षा में कोल्ड कॉलिंग का उपयोग करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से साक्षी मैडम ऑप्शन पहला है, कक्षा में बेहतर नियंत्रण पा सकेंगी। ऑप्शन दूसरा है, उन्हें कक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों हेतु तैयारी करने की आवश्यकता नहीं होगी। ऑप्शन तीसरा है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में स्वेच्छा से भाग न लेने वाले विद्यार्थियों की भागीदारी और सक्रियता सुनिश्चित कर सकेंगी। ऑप्शन चौथा है, भाग ले रहे वाले विद्यार्थियों की सराहना कर सकेंगी, जिससे कक्षा में भागीदारी बनी रहे। साथ इसका सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में स्वेच्छा से भाग न लेने वाले विद्यार्थियों की भागीदारी और सक्रियता सुनिश्चित कर सकेंगी। अगला प्रश्न है, अखिला मैडम ने अपनी कक्षा में थिंक पेयर शेयर तकनीक का पहली बार उपयोग किया। उन्होंने पाया कि विद्यार्थी इस प्रक्रिया में उलझ रहे थे और उन्हें आपस में विचार साझा करने में कठिनाई आ रही थी। ऐसी परिस्थिति में अखिला मैडम को क्या करना चाहिए? ऑप्शन पहला है, इस तकनीक का उपयोग बंद करना चाहिए जिससे कक्षा में में व्यवधान उत्पन्न न हो। ऑप्शन दूसरा है, प्रक्रिया को रोककर निर्देशों को दोहराना चाहिए जिससे विद्यार्थियों को जोड़ियों में विचार साझा करना समझ में आए। ऑप्शन तीसरा है, कुछ नहीं, बस इस तकनीक को दोहराते रहना चाहिए क्योंकि समय से इसका क्रियान्वयन ठीक हो जाएगा। ऑप्शन चौथा है, बच्चों की जोड़ियाँ बदलनी चाहिए जिससे वह अपने मित्रों के साथ खुलकर विचार साझा कर सकें। साथ इसका सही उत्तर है ऑप्शन दूसरा, प्रक्रिया को रोककर निर्देशों को दोहराना चाहिए जिससे विद्यार्थियों की जोड़ियों में विचार साझा करना समझ में आए। अध्यापक साथ इस प्रकार से हमने इस क्विज के 10 में से सभी 10 प्रश्नों के उत्तर दिए हैं। आशा है आपको अधिकतम अंक प्राप्त होंगे। अध्यापक साथियों, आपको इसके बाद जो है सबमिट बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके द्वारा प्रश्नोत्तरी में प्राप्त अंक दिख जाएंगे। अध्यापक साथियों, आप जो है कमेंट कर हमें ज़रूर बतलाएं कि आपको प्रश्नोत्तरी में कुल कितने अंक प्राप्त हुए हैं। अध्यापक साथियों, आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने अध्यापक साथियों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल Joyful Study को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।